इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी पैसिपर डी चालीज कैपसूल एसार एक डॉक्टर के परचे की दवा है जिसका इस्तेमाल छाती में जलन पेट में दर्द या जलन जैसे लक्षणों से राहत देकर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी के अनुसार बिना भूजन के लिया जाता है डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें अगर आप इलाज क को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है अपनी हिल्थ के टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्यूंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं अधिकतर side effect diarrhea, dust, पेट फूलना, गैस बनना, पेट में दद, मूह में सूखापन और सिर्धर्ध हैं इन में से अधिकान शस्थाई होते हैं और आमतार पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इन में से किसी भी side इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें इससे नीन तथा चक्कर आ सकते हैं इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि यह दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है तब तक ड्राइविंग तथा मांसिक एकागरता की आवशक्ता वाली क चॉकलेट से बहतर परिनाम पाने में मदद मिल सकती है इस दवा को लेने से पहले अगर आप गरभवती हैं गरभवती होने की योजना बना रहे हैं या स्तनपान करा रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए अगर आपको लिवर से जुड़ी कोई बीमारी ह तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए ताकि डॉक्टर आपके लिए उपयुक खुरा क्लिक सके विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब क करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद